हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Rekha Recipe में। आज मैं बनाने जा रही हूँ Anda Curry. ये थोड़ा स्पेशल Anda Curry है, इसको मैं थोड़ा स्पेशल तरीके से बनाऊँ। Anda Curry आप पहले भी बनाए होंगे बहुत बार, लेकिन एक बार अगर इस तरीके से बनाएंगे तो ये आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Anda Curry बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच एग को बॉयल कर लिया है और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया है। मसाले में यहाँ पर मैंने तीन प्याज को छोटा-छोटा काट लूँगी और टमाटर और अदरक का पेस्ट बना लूँगी। तो चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। मैं यहाँ पर सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप कोई भी तेल ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में ये बहुत अच्छा बनता है। मैंने यहाँ पर दो से तीन चम्मच तेल डाला। अब हम इसमें डालेंगे जीरा, आधा चम्मच से भी कम जीरा डालें। यहाँ पर मैंने पाँच अंडा यूज किया है और एक लाल मिर्च। मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दालचीनी का एक टुकड़ा, इलायची है तीन, और थोड़े से यहाँ पर मैं काली मिर्च जो होती है गोल मिर्च, उसको इस तरह से डालूँगी। आपके पास जो गरम मसाला है वो मसाला इसमें डाल दें। गरम मसाले का अलग स्वाद, अच्छा सा स्वाद आता है इसमें। अगर तेज पत्ता है तो वो भी डाल दें। बस मसाले अच्छे से थोड़े से भून जाए तो उसमें लहसुन डाल देंगे। लहसुन को थोड़ा चला के उसके बाद इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को यहाँ पर मैंने ऑमलेट कट में काटा, जिस तरह हम लोग ऑमलेट के लिए बना काटते हैं प्याज को, उस तरह से काट रखा है। और तब तक प्याज पक रहा था तब तक मैंने टमाटर का पेस्ट बना लिया। अब यहाँ पर ज़रूरी यह है कि प्याज को ठीक से भूनना है। प्याज अगर कच्चा रह जाएगा थोड़ा सा तो जब हम कढ़ी बनाएंगे, Anda Curry बन जाएगा, तो उसके बाद प्याज ऊपर में ऐसे तैरने लगता है, तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए प्याज को थोड़ा ठीक से भूनने दें, थोड़ा टाइम लगेगा। उसके बाद इसमें सूखे मसाले डालेंगे। तो मैंने आधा चम्मच हल्दी डाला। चम्मच आप देख रहे हैं, इसी चम्मच को मैं यूज कर रही हूँ। आधा से थोड़ा सा ज़्यादा मिर्ची का मिर्ची पाउडर और मिर्ची से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर। यहाँ पर मसाला का नाप आप देख रहे हैं। मैंने हल्दी डाला, हल्दी से थोड़ा सा ज़्यादा लाल मिर्च पाउडर डाला और लाल मिर्च पाउडर से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर डाला। बस सारी चीज़ों को ठीक से मिला लेंगे और इसको बीस से तीस सेकंड तक मसाला को भूनेंगे। ये भी बहुत ज़रूरी है, अगर आप इसको ठीक से नहीं भूनेंगे तो कलर अच्छा नहीं आएगा, इसीलिए इसको थोड़ा ठीक से भूनें मसाले को। आँच यहाँ पर लो मीडियम पर रखें। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने जो टमाटर पीस के रखा है वो डाल देंगे।
और टमाटर जिसमें पीसे हैं उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको इस तरह से डाल देंगे। टमाटर को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी और नमक भी मैं अभी ही डाल दूँगी। टमाटर को नमक के साथ डालने से जल्दी पक जाता है। बस सारी चीज़ों को ठीक से चला दें और इसको ढककर पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा टमाटर को पकाने के लिए। इसको थोड़ा आराम से पकने दें। आप नए हैं तो इसीलिए मैं ऐसे बोल रही हूँ, अगर आप खाना बनाते हैं फिर तो आपको पता होगा कि टमाटर पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो अभी नहीं पका, अभी इसको थोड़ा और पकाना है। मसाला को तब तक भूनें जब तक मसाला से तेल अलग ना होने लगे। यहाँ पर देखिए मैं इसको बीच-बीच में चला रही हूँ, ढक रही हूँ। इसको इसी तरह से चलाते हुए ढकते हुए। Anda Carry है तो इसका करी बहुत मेन है, तो करी पर ही थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला से तेल अलग हो रहा है। मसाला पैन को छोड़ दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ। देखिए मसाला बिल्कुल पैन से अलग हो रहा है। अब यहाँ पर हम पानी डालेंगे। मैंने एक कप पानी डाला और यहाँ पर मैं आधा कप पानी और डालूँगी। अगर आपको ज़्यादा करी चाहिए तो आप दो कप भी पानी कर सकते हैं। बस इसको ठीक से मिला के और अच्छे से उबाल आने तक इसको ढककर पकाएं। मसाला तो पहले से भुना हुआ है, टमाटर भी पका हुआ है, बस इसमें ठीक से उबाल आ जाए वहाँ तक पकाना है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक एक को इस तरह से काट के उसका जो बीच वाला होता है, पीला वाला भाग, उसको हम इसमें डालेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे करी में थिकनेस आएगा और एक बहुत ही अच्छा एग का स्वाद भी आएगा। बस इसको एक उबाल आने तक पकाएं। चलिए इसको साइड में रख देते हैं। अब मैं दूसरा पैन रख रही हूँ। इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। करी हमारी बन के तैयार है। अब उसमें अंडा डालेंगे। तो अंडा को थोड़ा फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने अंडा को इस तरह से फोक से कर लूँगी, जिससे कि जो करी है वो उसके अंदर जाए, मसाला अंदर जाए अंडा के। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप नए हैं तो मैं ये बता रही हूँ, अगर अंडा डाल रहे हैं आप कढ़ाई में या पैन में, तो ऐसे सामने से ऐसे कोई बर्तन, ढक्कन या कुछ भी रखें, प्लेट रखें, इससे क्या होगा कि जो तेल का छींटा है वो आपके चेहरे पर नहीं पड़ेगा, आप सेफ रहेंगे।
तो अंडा यहाँ पर गोल्डन कलर का हो गया है। तो अब यहाँ पर मैं Kasmiri Lal Mirch डाल रही हूँ। ये मिर्च तीखा नहीं होता है। और बस इसको जो हमारा कढ़ी बना हुआ है उसके ऊपर इस तरह से डाल देंगे। इसका एक अलग स्वाद आता है और बहुत अच्छा बन के तैयार होता है और कढ़ी का कलर भी बहुत ही अच्छा आता है। बस इसको ठीक से मिला दें। अब खुशबू के लिए इसमें डालेंगे Kasoori Maithi और Garam masala. Garam masala डाल के इसमें देखिए यहाँ पर मैं आधा चम्मच Garam masala डाल रही हूँ। Garam masala भी अंडा में ज़रूरी होता है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। बस इसको ढक के दो मिनट रख दें, उसके बाद सर्व करें। तो यहाँ पर मैंने ढक दिया। अब चलिए मैं सर्व करके दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए कितना अच्छा कलर आया हमारे अंडे का और कढ़ी का। कढ़ी का भी कलर आप देखें। अब आप इसको इस तरह से सर्व करें, मतलब पूरा अंडा इस तरह से डाल के अंडा के ऊपर इस तरह से कढ़ी डाल दें, इस तरह से सर्व करें। या आप क्या करेंगे कि Anda Carry Anda Curry डाल के और उसके साथ एक एग को, मतलब अंडे को बीच से काट के और इस तरह से रख दें, इस तरह से सर्व करें। दोनों तरह से ही देखने में ये बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आपने यहाँ तक मेरा वीडियो देख लिया है तो प्लीज़ लाइक करके जाएं, कमेंट करें, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।